शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति हो जो हिंदी साहित्य में थोड़ी सी भी रुचि रखता हो और Agyeya के नाम या उनके साहित्य से परिचित न हो। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन Agyeya ने भले ही इस दुनिया से उन्नीस सौ सत्तासी में विदा ले ली हो, लेकिन उनका काम, उनकी कृतियाँ नए रचनाकारों को आज भी प्रेरित करती हैं। Agyeya को प्रतिभा संपन्न कवि, कथा साहित्य को एक महत्वपूर्ण मोड़ देने वाले कथाकार, संपादक और सफल अध्यापक के रूप में जाना जाता है। भारत की आज़ादी की संघर्ष गाथा में उनका नाम एक ऐसे क्रांतिकारी के रूप में भी आता है जो 1930 से 1936 तक अलग अलग जेलों में कैदी रहे। Agyeya प्रयोगवाद और नई कविता को साहित्य जगत में प्रतिष्ठित करने वाले कवि हैं। 1981 में Agyeya BBC के London दफ्तर आए, जहाँ Onkarnath Shrivastav ने उनके सामने सवालों का पिटारा खोला।
असल में आपके नाम के साथ बड़ी दिक्कत है। Agyeya जी कहता हूँ तो मुझको लगता है कि कविता की बात करनी चाहिए, और वात्स्यायन जी कहता हूँ तो लगता है कि गद्यकार के रूप में आपसे बातचीत करनी चाहिए। ये सही है क्या?
नहीं, <laughs> ऐसा क्यों? वात्स्यायन कहें तब तो शायद पत्रकार की बात करनी चाहिए।
जी।
Agyeya ने तो गद्य भी लिखा, पद्य भी लिखा, और शुरू से ही शायद सबसे पहले तो Agyeya नाम से कहानियाँ ही छपी थी मेरी।
लेकिन आपकी कविता पुस्तकों के ऊपर Agyeya लिखा रहता है।
नहीं, जितना रचनात्मक साहित्य है सब में केवल यही नाम देता हूँ, इसी को कवि नाम या कि साहित्यकार का नाम मान लेता हूँ। बाकी जो फरमाइशी लेखन होता है या पत्रकारिता के अधीन जिस तरह का लेखन होता है उस सब में अपना नाम भी देता हूँ। उसको आजीविका के साथ जोड़ता हूँ और इसको कला के साथ जोड़ता हूँ।
अच्छा।
ये मोटा भेद ऐसा रहा है मेरे मन में।
तो तो इस वक्त भूल से अगर वात्स्यायन जी भी कह दूँ तो Agyeya जी को ही संबोधित कर रहा हूँ।
अब तो धीरे धीरे ये भेद वैसे मिट ही रहा है।
जी, जरा पीछे ले चलना चाहता हूँ आपको। शेखर एक जीवनी, इस रचना के साथ आप एकदम छा गए थे हिंदी साहित्य के ऊपर, और मेरा ख्याल है कि उसके दोनों भाग निकलने के बाद एक लंबा सिलसिला चला, आपसे सवालों की झड़ी लगी रही बराबर कि आप इसका तीसरा भाग कब लिख रहे हैं।
हाँ, अब तो मैं यही जवाब देता हूँ कि इससे ज्यादा, मुझसे ज्यादा कौन उत्सुक होगा तीसरे भाग के लिए।
<laughs> लेकिन कुछ क्या राज देंगे आप? कुछ आप वाकई कर रहे हैं इसके ऊपर कि नहीं?
नहीं, राज तो कोई नहीं है, कठिनाई जरूर एक है। तीसरा भाग बहुत पुराना लिखा हुआ तो है, जब पहले दो लिखे गए थे तब पूरा ही उपन्यास लिख दिया गया था।
जी।
फिर दो भाग तो दोबारा तिबारा लिखे गए और प्रकाशित हो गए।
उसके साथ अगर ये तीसरा भाग भी दो एक बरस के अंतराल से छप गया होता तो ठीक रहता। अब वो अंतराल इतना लंबा हो गया है कि एक तो जिस समय का वो उपन्यास है, यानी आज़ादी से पहले की युग तीस, बत्तीस के आसपास का, उस समय की अपनी और उस समय के क्रांतिकारी की मनस्थिति में प्रवेश करना कुछ कठिनतर हो गया है मेरे लिए।
जी हाँ।
और थोड़ा ये भी है कि उस समय के जो विश्वास थे, थोड़े वो भी बदल गए हैं तो अब वो एक उतनी रचना या कि आत्मसंप्रेषण जैसी चीज़ नहीं रहेगी, एक एक तरह का व्यायाम भी उसमें शामिल हो जाएगा।
आपने अभी अपने बारह समकालीनों के ऊपर संस्मरणात्मक लेख लिखे हैं और ये बड़े ही चर्चित हुए हैं लेख और शायद पुस्तकाकार आने पर और भी अधिक ध्यान आकृष्ट करेंगे।
हम्म।
क्या आपने इसमें परोक्ष रूप से सही अपनी ही बात नहीं कही है?
अपनी बात भी है, लेकिन उसमें भी मेरा उद्देश्य यही रहा है, मैंने लिखा भी यही है, और जिस रूप में ये संस्मरण लिखे हैं, उसमें बराबर मेरा ज़ोर इस बात पर रहा है कि जो मेरे समय के जो मुख्य साहित्यकार रहे, या कि उनमें से जो अब जीवित नहीं हैं, उन्हीं पर केंद्रित हैं ये संस्मरण, उनके संस्मरण तो सामने लाऊं, लेकिन उसमें भी जो शुद्ध रूप से निजी है, जो उनके जीवन का निजी या मेरे उनके संबंधों का निजी, उसको जहाँ तक हो सके छोड़कर वही बातें सामने लाऊं जिससे कि उनके साहित्यिक रूप में मूल्यांकन में कुछ योग मिले।
जी।
तो उनके साहित्यिक व्यक्तित्व को सामने लाने के लिए उसी व्यक्तित्व के संस्मरण है। उसके अलावा बहुत कुछ ऐसा था जो कि मेरी निजी जानकारी में था या कि हमारे निजी संबंधों का अंग रहा, यथासंभव उसको मैंने छोड़ा है। पूरी तरह तो छोड़ना असंभव है क्योंकि उसके बिना ऐसी भी बातें होती हैं जिनके बिना वो संबंध ही समझ में नहीं आता, उनको तो सामने लाना पड़ा है
जी। इन संस्मरणों में आपने प्रेमचंद के संस्मरण भी लिखे हैं।
भी। हाँ,
और प्रेमचंद आज होते तो कोई सौ या एक सौ एक साल के होते। आप हैं तीन बीसी और दस सत्तर वर्ष के। तीस साल पूरी एक पीढ़ी का अंतर आपके और प्रेमचंद जी के बीच में है। और जो छवि आपकी जो उभरी साहित्य में उस वक्त लगा कि जैसे कि प्रेमचंद और Agyeya ये एकदम दूर एक दूसरे से व्यक्तित्व हैं। अब इतने दिनों के बाद आपको हिंदी साहित्य में इतने रमे रहने के बाद प्रेमचंद के संबंध में आप अपने को कहाँ पाते हैं?
<laughs> ये सवाल तो किसी भी साहित्यकार से इसका कोई सही जवाब शायद नहीं मिल सकता। ये नहीं कि इसके बारे में सोचता नहीं है, लेकिन जो भी वो जवाब दे सकता है वो काफी नहीं होता।
जी। नहीं, मैंने ये सवाल सिर्फ़ इसलिए किया वात्स्यायन जी कि आपकी शैली कहना चाहूँगा एकदम भिन्न है।
यूँ
जो प्रेमचंद ने जिस मार्ग का प्रवर्तन किया था उसमें और आपके तरीके में एकदम फ़र्क मालूम होता है।
ये तो ठीक है, बहुत सी चीज़ें, शैली भी भिन्न है, जो वस्तु हम लोगों ने प्रस्तुत की है वो भी भिन्न है, जीवन को देखने की दृष्टि भी अलग अलग रही, ये सब हैं। लेकिन प्रेमचंद जी से मेरा पहला परिचय सन पैंतीस छत्तीस में हुआ, पैंतालीस एक बरस हो गए।
जी।
मेरी पहली कहानी भी प्रेमचंद जी ने ही छापी अपने पत्र में, बल्कि ये जो Agyeya नाम भी मुझको मिला ये भी उसी के कारण मिला, क्योंकि मैं तो तब जेल में था और नाम बताया नहीं जा सकता था, इसलिए एक ये नाम दे दिया गया था, मैंने नहीं चुना था।
जी। हम्म।
तो ऐसा तो नहीं है कि तब भी उनमें और मुझमें संवाद की कोई स्थिति नहीं थी। मैं तब से अब तक उनका प्रशंसक रहा हूँ और हूँ, और मेरी कुछ रचनाएँ उनको पसंद आई, खासतौर से गद्य रचनाएँ। कविता उनको मेरी कभी अच्छी नहीं लगी, ये भी बात <laughs> कही जा सकती है, लेकिन उसमें मैं अकेला नहीं था।
जी।
साधारणतया कविता में उनकी कोई रुचि नहीं थी। तो आप जो सवाल पूछ रहे हैं वो बीच में और भी लोग रहे जो कि वास्तव में उनके और मेरे बीच में उम्र के के लिहाज से भी और रचना की या कि साहित्य के विकास की दृष्टि से भी आते हैं। उदाहरण के लिए जैनेन्द्र कुमार, वो भी एक तरफ प्रेमचंद से बिल्कुल अलग थे, दूसरी तरफ मुझसे भी बिल्कुल अलग हैं, और इसके साथ ही हम कह सकते हैं कि हमको जोड़ते भी हैं। तो साहित्य में साधारणतया होता है, और मैं उसका कोई अपवाद नहीं हूँ, कि हर साहित्यकार अपने से तुरंत पहले के साहित्य से अपने को सबसे अधिक अलग या कि विशिष्ट सिद्ध करना चाहता है। ये तो स्थिति में एक अनिवार्य चीज है कि ऐसा वो करे, नहीं तो वो लिखना ही क्यों चाहे। ये दूसरी बात है कि कालांतर में ऐसा लगे कि वास्तव में इतना नया वो नहीं था। और फिर ये भी है कि कोई भी विधा होती है उसका अपना विकास होता है। उपन्यास का विकास जैसा हुआ उसमें अनिवार्य था कि प्रेमचंद जैसा लिख रहे थे उसके बाद वैसा लिखा जाए जैसा कि मैंने लिखा। प्रेमचंद जी का बल बाहर के संसार पर था, बहिर्जगत पर, इसको कि यथार्थवाद कहा जा सकता है, जो कि बाहर के यथार्थ का था। मेरा आग्रह अंतर जगत पर रहा है, अब भी है। कोई घटना होती है उसमें भाग लेने वाले चरित्रों के भीतर जो घटित होता है मैं उस पर जोर देता हूँ। मैं समझता हूँ कि उपन्यास के विकास में स्वभावतया एक पहले का चरण है और एक बाद का। तो इस तरह अगर हम उपन्यासकारों को सामने न रख के उपन्यास की विधा को सामने रखें तो मान सकते हैं कि ये दो, दोनों चीजें जुड़ी हुई हैं और क्रमिक रूप से जुड़ी हुई हैं।
आपने अभी कहा कि मैं प्रेमचंद का प्रशंसक रहा हूँ, किन शब्दों में आप उनकी प्रशंसा कीजिएगा?
प्रशंसा की कई बातें हैं। एक तो मैं सोचता हूँ कि हिंदी उपन्यास को वह 19वीं सदी से 20वीं सदी में ले आए अकेले प्रेमचंद। पहली तो महत्व की बात ये कहना चाहता हूँ। और बहुत सा काम उन्होंने अकेले कर दिया जिसको कि दूसरी भाषाओं में या दूसरे देशों में दो तीन पीढ़ियां करती। मैं समझता हूँ सबसे बड़ी प्रशंसा की बात तो ये है।
अंग्रेज़ी साहित्य से उदाहरण लें तो डिकन्स के साथ रख के भी देख सकते हैं, तोल्स्तोय के साथ भी देख के रख सकते हैं और दूसरी तरफ़ आज हम जो लिख रहे हैं उसके साथ भी उनको जुड़ा हुआ पाते हैं।
जी।
ये मैं समझता हूँ कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
मेरा ख्याल है कि आपने जो प्रशंसा में शब्द कहे हैं प्रेमचंद के, बड़े ही सारगर्भित हैं। एक बात आपने और कही, उसका थोड़ा सा खुलासा और चाहता हूँ। जैसे आपने कहा कि जिस वक्त नया लेखक लिखना शुरू करता है तो वो पीछे की चीज़ को उससे आगे बढ़ने के उबाल के साथ आता है और उसको पीछे छोड़ देना चाहता है। लेकिन बाद में चल करके ऐसा लगता है कि वो भी उसी धारा में बह रहा था, एक लंबे परिदृश्य में।
एक लंबे परिदृश्य में ऐसा दिखता है हाँ।
अच्छा, आप अपने ऊपर इसको घटित कीजिएगा इतने लंबे, इतने दीर्घ साहित्यिक जीवन के बाद, किसको आपने पहले अलग माना था और अब एक बड़े परिदृश्य में आप उसके साथ अपने को पा रहे हैं?
मैंने जब लिखना शुरू किया और मेरे साथ के जो और लोग थे जिनको कि प्रयोगशील या कि प्रयोगवादी का बिल्ला दे दिया गया, उन सब लोगों को ऐसा माना जाता था कि वो छायावाद को ही किसी तरह काटना चाहते हैं, उससे अपने को सबसे अधिक भिन्न सिद्ध करना चाहते हैं। मैं यद्यपि निराला का या कि पंत का प्रशंसक रहा, प्रसाद का उस मात्रा में नहीं, और शुरू में तो निराला का भी नहीं, इनसे मैं अपने को बिल्कुल अलग मानता था और मैं समझता था कि मैं या कि हम लोगों के साथ जो लोग थे वो जो काम करना चाह रहे हैं वो काव्य को छायावाद से बिल्कुल काट देता है। यानी हम छायावाद की भाषा से बिल्कुल अलग एक बोलचाल के निकटतम की भाषा लिखना चाहते थे, शब्दावली की दृष्टि से भी, लय की दृष्टि से भी और ध्वनियों की दृष्टि से भी। लेकिन अब मैं देखता हूँ और मैंने ये लिखा भी है, वास्तव में ये काव्य के विकास की सीढ़ियाँ थीं। जो पहले का वाचिक परंपरा का काव्य था उससे हटने के लिए जो पहली आवश्यकता थी, एक ऐसी भाषा जो कि सिर्फ़ बाहरी संसार के संप्रेषण से हटकर एक निजी स्वर को भी ला सके, अंग्रेज़ी में जिसको पर्सनल वॉइस कहते हैं, वो कविता पहले आवश्यक थी। यह आवश्यकता छायावादियों ने पूरी की। अगर ये काम उन्होंने न किया होता तो जो काम उसके बाद हम लोगों ने करना चाहा या किया वो हो ही नहीं सकता था। हमें भी पहले वो काम करना पड़ता जो कि छायावादियों ने कर दिया। तो अब मैं विकास के क्रम में देखता हूँ कि द्विवेदी युग की कविता के बाद छायावाद की कविता आई, इसलिए कि एक वो सीढ़ी ज़रूरी थी।
Agyeya जी, आपकी बातचीत से गंगा स्नान का सुख मिला।
लीजिए।
अपनी इस बातचीत के ज़रिए मुझको तो यही अनुभव कराया। स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।